नमस्कार दोस्तों and welcome back to my channel firstinvestment. दोस्तों एक और इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ मैं हाजिर हुआ हूँ। एक पर्टिकुलर स्टॉक आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ जो आप न्यू ईयर स्टार्ट हो रहा है अब हमारा 2021 एंड आप इस पे एक ये पर्टिकुलर स्टॉक बाय कर सकते हैं एंड ये आपको बहुत अच्छे रिटर्न्स भी दे सकता है। इस पर वीकली चार्ट पे हमें ब्रेकआउट देखने को मिला है एंड मल्टीपल बार उस लेवल को रीटेस्ट कर चुका है, तो यानी कि वो लेवल अब इंपॉर्टेंट एंड वीक हो चुका है। सो वो पर्टिकुलर स्टॉक के चांसेस ब्रेक होने के बहुत ज़्यादा बढ़ चुके हैं एंड आज मैंने उस स्टॉक को बाय करा है। आज मैंने ऑप्शंस के थ्रू बाय करा है, only I bought one lot and जब ब्रेकआउट आएगा I will buy more lots. ठीक है, तो किस स्टॉक की बात कर रहे हैं उस स्टॉक का नाम हम पढ़ लेते हैं। The stock is Godrej Consumer. Godrej Consumer में हम लोग बाय करने की आप लोगों को सलाह दे रहे हैं एंड ये पर्टिकुलर स्टॉक मैंने Telegram Channel पे भी आज पोस्ट करा था, उसके साथ चार स्टॉक्स और भी पोस्ट करे थे जो कि हमें लगता है कि विद शॉर्ट टर्म हम लोगों को अच्छा प्रॉफिट दे सकते हैं। सो इस बढ़िया स्टॉक के साथ अपना नया साल की शुरुआत करिए एंड डेफिनेटली आप लोगों को अच्छे रिटर्न्स मिलेंगे। ओके, सो फाइंड करते हैं सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस, कौन से पैटर्न्स बन रहे हैं, किस तरीके से काम होना है एंड उसके बाद हम लोग फाइंड करते हैं कि कहाँ तक अपॉर्चुनिटी है स्टॉक की जाने की। ओके, सो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं, let's find support and resistance. So देखिए सबसे पहला रेजिस्टेंस जो आ रहा है वो आ रहा है एग्जैक्ट इस लेवल पे और next resistance is coming at this level and इसके अलावा कुछ जोन्स बनाते हैं। सो मल्टीपल जोन्स हमें इधर देखने को मिल रहे हैं। Just wait a second, yes at this level. ठीक है, इस लेवल पे हमें मल्टीपल जोन्स भी देखने को मिल रहे हैं एंड इसके अलावा एक आखिरी जोन और हमें देखने को मिल रहा है एट दिस लेवल। ठीक है, सो अब थोड़ा सा एक्सप्लेन करूं मैं आप लोगों को किस तरीके से हमने ये फाइंड करा एंड इसका लॉजिक क्या है। ठीक है, सो आप इधर देख सकते हैं कि सबसे पहला जो हम लोगों ने हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करी है जो प्रीवियस टॉप था वहां तक जाने के लिए एंड इस लेवल से ही रिवर्स करा था, मतलब एक शार्प फॉल आई, एक पुल बैक लिया, पुल बैक लेने के बाद हम लोगों ने देखा इसी लेवल पे इसे रेजिस्टेंस मिला एंड इट केम डाउन। ठीक है, तो यहां पर भी एक लेवल एक इंपॉर्टेंट हुआ, तो yes it's a resistance. Second चीज, इस लेवल पे आप देख रहे हैं ये वीकली टाइम फ्रेम है, इस बात को नोट करिएगा। तो एक कैंडल जो डिनोट कर रही है वो वीकली कैंडल को कर रही है, एक वीक को कर रही है। ठीक है, सो आप देख सकते हैं कि ऑलमोस्ट वन, ऑलमोस्ट 1.5 मंथ्स ये इस रेंज के अंदर रहा, 1.5 मंथ्स ये इस रेंज के अंदर रहा। Eventually it gave a breakout, then नीचे आया, ड्रॉप करा, रीटेस्ट करा इसी लेवल पे एंड उसके बाद वो नीचे आ गया। ठीक है, सो यानी कि ये इसके लिए क्या हुआ, ये इसके लिए हुआ सप्लाई जोन। ठीक है, ये इसके लिए सप्लाई जोन हुआ। थर्ड टाइम इधर आया एंड इसको फिर से सप्लाई मिली। सप्लाई जोन को हम लोग रेजिस्टेंस भी कह सकते हैं।
ठीक है, वो आपके ऊपर है कि आप किस जोन में बताना चाहते हैं। आप, आपको मैं इजी में बता देता हूँ। ये देखिए, ये रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस ने फिर फॉल करा एंड अगेन रीटेस्ट, फिर यहाँ पर रेजिस्टेंस मिला एंड एक शार्प फॉल दोबारा आई। मल्टीपल बार इधर भी रीटेस्ट कर चुका है ये, ठीक है। सो ऑलमोस्ट इसको एक साल होने वाला है और ये अभी तक इस लेवल के ऊपर निकला नहीं है। Which level is this? 750 के ऊपर, ठीक है। 750 के ऊपर अभी तक इसने क्लोजिंग नहीं दी है वीकली बेसिस पे। सो यस, कल और परसों दो दिन रह गए हैं इस वीक को क्लोज होने में। डेफिनेटली यहां पर एक ब्रेकआउट आ सकता है। अगर ब्रेकआउट आता है, breakout already chances are high कि एक ब्रेकआउट आ रहा है। एंड अगर वीकली बेसिस के ऊपर 750 पे क्लोजिंग मिल जाती है, सो ये ऑलमोस्ट मैं आपको बता देता हूँ 830 तक भी जा सकता है एंड उसके बाद 900 तक के लेवल्स भी ओपन हो सकते हैं with in short term. So यहां पर देखिएगा एक पैटर्न डेवलप हुआ, इस पैटर्न को भी मैं आपको दिखाता हूं। देखिए, it's called an head and shoulder pattern, ठीक है। ये एक head and shoulder pattern develop हुआ है एंड इसका ये ब्रेकआउट दे रहा है। Just wait a second, yes, ये देख सकते हैं इस पर्टिकुलर हेड एंड शोल्डर के पैटर्न के एग्जैक्ट टॉप पे है एंड अपने एग्जैक्ट रेजिस्टेंस पे ये पर्टिकुलर स्टॉक ट्रेड कर रहा है एट 749 रुपीस। 749 पे ट्रेड कर रहे हैं। चांसेस आर हाई गाइस कि ये कल भी ब्रेकआउट दे सकता है एंड अगर ये ब्रेकआउट देता है तो डेफिनेटली ये वीकली क्लोजिंग भी ऊपर ही देगा एंड सस्टेन कर सकता है। सो, मैंने एक छोटा सा रिस्क लेके बाय इनिशिएट करा है डेफिनेटली इस पर्टिकुलर स्टॉक के अंदर and also you can buy. देखिए अगर मैं वीकली से मंथली टाइम फ्रेम पे आऊँगा सो यू आप देख पाएंगे कि the trend is very positive. उसके बाद एक रिट्रेसमेंट लिया था 50% तक एंड उसके बाद एक अपमूव स्टार्ट हो रही है एंड एग्जैक्ट कुछ इसी लेवल पे है। सो ये अपने प्रीवियस हाई तक भी जा सकते हैं, इवेंचुअली उसको भी ब्रेक कर सकता है। सो चांसेस आर हाई इस पर्टिकुलर स्टॉक को बाय करिए। एंड अगर मैं टारगेट्स की बात करूं according to percentage, so percentage पे आपको कितने परसेंट के टारगेट्स मिल सकते हैं, let me show you. Yes, almost 30% तक का टारगेट आपको शो कर रहा है। आप देखिएगा ऑलमोस्ट 29.65% तक का टारगेट आपको शो कर रहा है, 980 तक का टारगेट। ऑलमोस्ट अगर आप 750 पे बाय कर रहे हैं, 980 तक का टारगेट है, तो definitely 30% return within 3 months is very good. मैं 3 मंथ्स इसलिए कह रहा हूं कि वहां तक अपॉर्चुनिटी है, इससे पहले पहले आ जाएगा इसका target. So do buy this stock. अगर ब्रेकआउट आता है, अगर आप लोग सेफ ट्रेडर हैं, ये स्टॉक आपको अच्छा रिटर्न दे सकता है on your first day on 2021। अगर हम लोग फर्स्ट टारगेट की बात करते हैं, बिल्कुल क्लोजेस्ट टारगेट, तो भी वो 10% तक का है, 10% तक का टारगेट है closest target. So what you can do, अगर बाय चांस आप लोग 750 पे एक बाय इनिशिएट करते हैं एंड यू बॉट 100 स्टॉक्स, ठीक है, आप 100 शेयर बाय करते हैं, so you can exit your 40 shares, ठीक है, you can exit your 40 shares at rupees 820, ठीक है, 40 शेयर्स आप 820 पे एग्जिट कर सकते हैं। अब आपके पास कितने रह गए हैं? 70 रह चुके हैं। 70 शेयर्स में से 30 शेयर्स, ठीक है, 30 शेयर्स आप एग्जिट कर सकते हैं। 30 भी छोड़िए, 40 कर लीजिए। 40 शेयर्स आप एग्जिट कर सकते हैं एट रुपीज 970। अब आपके पास कितने शेयर्स रह गए हैं? आपने 40 भी एग्जिट कर दिए और 40 एग्जिट कर दिए, तो 100 में से 80 गए, तो 20 शेयर्स आर लेफ्ट। 20 शेयर्स को आप होल्ड कर सकते हैं, वो इस लेवल से अगर ब्रेकआउट देके जितना ऊपर जाता है, ठीक है, ब्रेकआउट देके जितना ऊपर उसे जाना है, 1000 क्रॉस करना है, 1100 क्रॉस करना है, उसे करने दीजिएगा एंड अपने स्टॉप लॉस को ट्रेल करके आप ले आइएगा 900 रुपीज पे। बाय चांस अगर वो नीचे स्लिप भी करता है तो आप अपने स्टॉप लॉस को हिट करेंगे, वो जो कि 900 रुपीज पे था, बट एक्चुअली पे आपने उस स्टॉक को 750 पे बाय करा हुआ है। सो इवेंचुअली आपका कोई लॉस नहीं है, बट आप सेफली निकलते भी रहेंगे एंड आपकी जो कैपिटल इस पे 3 महीने से अटकी हुई होगी उसके थ्रू आप कोई और ट्रेड्स भी ले पाएंगे, ठीक है। सो मैं इसको, अ, ब्रेकआउट के बाद कैश में भी बाय करने वाला हूं and option I am still holding, ठीक है। सो इस पर्टिकुलर स्टॉक को आप जरूर वॉच कर सकते हैं। ये था हमारी नई सीरीज के लिए सेकंड वीडियो थी and first video already I made it, HDFC Life and SBI Life for 6 month and definitely they can give a very good return. So do watch that video. यहाँ पर आपको वो वीडियो शो कर रही होगी, इस वीडियो को भी आप चेक कर सकते हैं। And will meet you tomorrow. Bye bye guys.